यदि आप अपने प्यार को पाना चाहते हैं, उसके दिल में मोहब्बत भरना चाहते हैं, तो अपने मन में सिर्फ इस मंत्र को तीन बार बोल दीजिएगा। सामने वाला स्त्री खुद ब खुद आपकी दीवानी हो जाएगी, आपको चाहने लगेगी, आपसे प्यार करने लगेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। जैसे ही आप इस मंत्र को अपने मन में बोलिएगा सिर्फ तीन बार, सामने वाला वह स्त्री आपसे मोहब्बत करने लगेगा, यानी कि आपके प्यार में चूर-चूर हो जाएगी, आपको चाहने लगेगी, आपके तरफ आकर्षित हो जाएगी और हमेशा हमेशा के लिए अपना सब कुछ छोड़कर आपके पास आ जाएगी। मेरे प्यार प्यार भक्तों, यदि आप अपने मनचाहे प्यार को पाना चाहते हैं या मनचाहे प्यार से शादी करना चाहते हैं तो आप इस मंत्र को सिर्फ मन में तीन बार बोल दीजिएगा। इसके अलावा कोई भी काम करने की जरूरत नहीं। वह स्त्री खुद पर खुद चलकर आपके पास आएगी, आपको बोलेगी कि मैं आपके बिना नहीं रह पाऊंगी, आप हमसे प्यार कीजिए। क्योंकि यह जो वशीकरण टोटका है, प्यार पाने का अचूक वशीकरण टोटका है, मोहिनी वशीकरण टोटका है। और जैसे ही एक बार कीजिएगा, वह स्त्री जहां भी कहीं रहेगी आपके बगैर नहीं रह पाएगी। बस एक बार आप उसको देख लीजिएगा अपने सामने और इस मंत्र को अपने मन में तीन बार बोल दीजिएगा, वह स्त्री जहां भी रहेगी आपके पास खुद चलकर आ जाएगी और आपको चाहने लगेगी। रूठा हुआ प्यार जहां भी हो, जो आपको छोड़कर चली गई है, प्यार में जो आपको टड़पा रही है, वही खुद तड़पेगी आपके प्यार में। वह खुद चलकर आपके पास आएगी। जब तक आपसे बातें नहीं करेगी, जब तक आपको देखेगी नहीं, तब तक उसको चैन नहीं मिलेगा। क्योंकि यह जो वशीकरण टोटका है 2022 में सिद्ध किया गया वशीकरण टोटका है, बहुत ही पावरफुल वशीकरण टोटका है और बहुत ही आसान है। कैसे करना है आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा। जिस भी स्त्री को आप चाहते हैं, जिस भी पुरुष को आप चाहते हैं, चाहते हैं कि आपका प्यार आपको मिल जाए, तो आप क्या कीजिएगा, इस मंत्र को अपने मन में याद कर लीजिएगा। इस मंत्र को अपने मन में सिर्फ तीन बार बोल दीजिएगा, वह हमेशा हमेशा के लिए आपके वश में हो जाएगा, आपसे प्यार करना शुरू कर देगा, आपके बगैर नहीं रह पाएगा। कौन सा मंत्र है, कैसे बोलना है, आइए बताते हैं। करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा। आप मान लीजिए कि यहाँ पे खड़े हुए हैं, ठीक है ना, और आपके ठीक अगल बगल में कोई स्त्री खड़ी हुई है जिससे आप चाहते हैं और आप उसको वश में करना चाहते हैं तो क्या कीजिएगा, उसके तरफ देखते हुए, उस स्त्री की तरफ देखते हुए अपने मन में इस मंत्र को सिर्फ 3 बार बोलना है और हवा में फूंक मारना है, आपका काम बन जाएगा। वही स्त्री आपको चाहने लगेगी। जैसे ही ये मंत्र हवा में जाएगा, उसके कानों तक पहुंचेगा, वह खुद ब खुद आपको चाहने लगेगी, क्योंकि ये बहुत ही अचूक वशीकरण मंत्र है, बहुत ही पावरफुल है और 2022 में ही सिद्ध किया गया वशीकरण मंत्र है। कैसे करना है इसका प्रयोग, कौन सा मंत्र है, आइए बताते हैं। मंत्र सुनिए, ओम श्री हे ह्रीम मोहिनी वशम कुरु कुरु स्वाहा। इस मंत्र को आप बोलिएगा और हवा में फूंक मारिएगा, वो स्त्री अपना सब कुछ छोड़कर आपके पास आ जाएगी, आपसे प्यार करने लगेगी, आपके बगैर नहीं रह पाएगी। उसके पहले यह मंत्र कब काम करेगा, उसके पहले आपको इस मंत्र को सिद्ध करना पड़ेगा। मंत्र सिद्ध कैसे करना है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला जरूरी काम है मंत्र सिद्ध करना। मंत्र आपको एक बार ही मेहनत करना है, सिद्ध करना है आपको। उसके बाद में आप सिर्फ 3 बार ही बोल करके किसी भी स्त्री को अपने वश में कर सकते हैं। यदि आप इस मंत्र को सिद्ध किए रहिएगा तो ये मंत्र काम करेगा, वरना काम नहीं करेगा। तो मंत्र कैसे सिद्ध करना है, ध्यान से देखिएगा। शाम के समय या रात में कभी भी जब आप सोने जाते हैं, उस समय अपने उसी कमरे में, सोने वाले कमरे में या बीच आंगन में, जहां भी आपको अच्छा लगे, आप क्या कीजिएगा, बैठ जाइएगा। पूरब दिशा की ओर घूम करके बैठना है, लाल या पीला कपड़ा पहन करके बैठना है। उसके बाद में इसी मंत्र को, जो मंत्र हम बोले हैं, इस मंत्र को सिर्फ 521 बार बोलना है और 521 बार बोलते समय 2 से 3 दाना केसर का अपने मुट्ठी में बंद किए रहना है। उसके बाद में जैसे मंत्र को बोल दीजिएगा, उस केसर के दाने को लेकर के आप अपने तकिए के नीचे रख लीजिएगा। उसके बाद कुछ नहीं करना है। जहां भी आपको इच्छा हो, जहां भी आप जा रहे हैं, कोई स्त्री आपको पसंद आ गई, आप उसको चाहने लगे, उसको वश में करना चाहते हैं, बस इस मंत्र को मन में 3 बार बोलिए और हवा में फूंक मारिए उसके तरफ देखते हुए। चमत्कार होगा, वो आपके वश में हो जाएगी, आपसे मोहब्बत करने लगेगी। यदि आपको समझने में जहां भी दिक्कत हुआ है, नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।